Hello everyone, welcome you all at lokesh sir unlimited study zone. स्वागत है आप सभी का और चल रही है class KVS PGT MATH SOLUTION 2018। मैं हूं आपका lokesh sir and 80 question की सीरीज है और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं lecture number 3। So this is lecture, this would be lecture number 3। तो आइए दोस्तों आज की क्लास स्टार्ट करते हैं बेहतरीन बेहतरीन क्वेश्चंस के साथ और देखेंगे कुछ बेहतरीन रोचक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। <clears throat> यस, तो सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने ये है, <clears throat> क्या कहा जा रहा है? The equation of a line whose segment between the lines this this, दो लाइन आपको दी गई है five x minus y plus four equal zero and three x plus four y minus four equal zero bisected at the point one comma five. देखिए क्वेश्चन बहुत बड़ा है, एनसीईआरटी क्लास इलेवेंथ का ये एग्जाम्पल का क्वेश्चन है। <coughs> तो देखिए कैसे करेंगे। इनिशियली आपके पास दो लाइंस है, एक ये लाइन गई हुई है और एक ये लाइन गई होगी। ये इंटरसेक्ट कर रही है नहीं कर रही है इससे कोई मतलब नहीं है। ये थोड़ी मैंने पैरेलल बना दी, थोड़ा सा सही कर दूँ इसको, पैरेलल नहीं चलेगा, कुछ इस तरीके से ये लाइन आ रही है। ओके, आपको कह रहा है कि इस लाइन का इक्वेशन आपको दिया गया है, इस लाइन का equation five x minus y plus four equal zero, नीचे लिखता हूँ five x minus y plus four equals to zero, ये एक इक्वेशन है। और जो दूसरा इक्वेशन आपको लाइन का दिया गया है, दूसरी इक्वेशन आपको लाइन की दी गई है, ये जो है three x plus four y and minus four equal to zero, three x plus four y minus five equal to zero. कह रहा है कि एक अनादर कोई लाइन है जिसका कुछ हिस्सा इन दोनों लाइन के बीच में कट रहा है। ओके, तो ये इंटरसेप्ट है दोनों के बीच का, और कह रहा है कि ये जो लाइन है ये वन कॉमा फाइव पर बाइसेक्ट हो रही है। ओके, वन कॉमा फाइव पर बाइसेक्ट हो रही है, तो आपको बताना है कि इस लाइन का इक्वेशन क्या होगा। तो दोस्तों सबसे पहले आप काम आपको, आपको क्या करना है, सबसे पहले लिखानी शॉर्ट ट्रिक। किसी भी एग्जाम को सफलता पाने का तरीका है, सबसे पहले उसमें शॉर्ट ट्रिक लगाइए। आप लॉन्ग की ट्रिक की तरफ अगर ध्यान देंगे तो आज के इस कॉम्पिटेटिव माहौल में आप बड़े गणितज्ञ हों, आर्यभट्ट हों, मगर बाहर हो जाएंगे दोस्तों। यही इस कठिन समय की सच्चाई है दोस्तों। माफ़ करना अगर बुरी लगे तो, मगर करेंगे शॉर्ट ट्रिक। तो कैसे शॉर्ट ट्रिक लगाएंगे, देखिए ये जो लाइन है वन कॉमा पाँच से होकर जा रही है, तो जब आप सॉल्व करेंगे तो दो इक्वेशन आपको सेटिस्फाई करेंगे वन कॉमा फाइव को, एक ये और एक ये, और ये दोनों नहीं है, वन कॉमा फाइव को सेटिस्फाई नहीं करेंगे, मतलब ये दोनों ट्रैक से बाहर हो गए। मतलब हमारे पास दो इक्वेशन है, या तो ये <clears throat> और या तो ये। ओके, अब आपको सॉल्व करना ही पड़ेगा। तो कैसे सॉल्व करेंगे, देखिए मान लीजिए कि ऊपर वाला पॉइंट है अल्फा, <clears throat> ओके अल्फा, इसका एक्स पॉइंट कितना है अल्फा, तो आप y का कोऑर्डिनेट अल्फा के टर्म्स में निकाल लेंगे। तो जब आपके पास लाइन है तो, तो कैसे सॉल्व करेंगे, यहाँ देखिए y को इधर ले आइए तो ये बन जाएगा five alpha plus four, okay five alpha plus four. अब ऐसे ही दूसरा कोऑर्डिनेट आप एक्स कोऑर्डिनेट इसका यदि बीटा मान लेंगे, ओके, तो वाई कोऑर्डिनेट इसका कितना निकल जाएगा, इसका कोऑर्डिनेट निकल जाएगा y coordinate four minus three beta upon four, <clears throat> okay. अब देखिए अब मिड पॉइंट प्रॉपर्टी से सॉल्व कर लीजिए, तो अब मिड पॉइंट प्रॉपर्टी आप लगा देंगे। मिड पॉइंट प्रॉपर्टी का यूज़ करके आपके पास दो इक्वेशंस बन जाएंगे। उन दो इक्वेशंस को सॉल्व करने के बाद आपके पास क्या आ जाएगा, अल्फा आ जाएगा, बीटा आ जाएगा।
ओके, अल्फ़ा बीटा आने के बाद आपके पास एक पॉइंट ये ऊपर वाले आ जाएंगे और फिर दो पॉइंट से जाने वाली लाइन का इक्वेशन निकालिए, तो ऑल टोटल आपके पास आंसर क्या आएगा, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट ऑप्शन है। Okay, so correct option is option number D, done. Okay, देखिए दोस्तों इसका कंप्लीट सोल्यूशन इस पीडीएफ में आपको मिल जाएगा। यहाँ पे देखिए, तो सबसे पहले ये मैंने एक लाइन ले ली है, दूसरी लाइन ये ले ली है। मान लिया पहला पॉइंट यहाँ पे है, इस लाइन पर अल्फा, सो कोऑर्डिनेट्स क्या बनेंगे, ए के alpha comma five alpha plus four, जैसे कि अभी पीछे बनाया अपन ने। और दूसरे कोऑर्डिनेट्स क्या बनेंगे आपके, <clears throat> यहाँ पर beta comma four, minus three beta upon four, ये दूसरे कोऑर्डिनेट आपके पास में बन चुके हैं, ठीक है। अब देखिए क्योंकि ये जो दोनों, अ, लाइन है ये एक दूसरे को इंटरसेक्ट, अ, इस तरीके से ये लाइन अपने पास जा रही है और वन कॉमा फाइव क्या है इसका मिड पॉइंट है, तो मिड पॉइंट की प्रॉपर्टी का यूज़ करते हुए alpha plus beta by two equal to one, एक इक्वेशन ये बन गई। और दूसरी इक्वेशन मेरे पास देखिए, ए, वाई के कोऑर्डिनेट्स के लिए फाइव करते हुए मेरे पास दूसरी इक्वेशन ये बन गई है। ओके, टू <clears throat> yes, दो इक्वेशन बन चुकी है अल्फा बीटा के टर्म्स में। अल्फा और बीटा के लिए दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करा तो मेरे पास अल्फा की वैल्यू आ गई है, बीटा की वैल्यू आ गई है। ओके, देखिए अल्फा कितना आया है twenty six by twenty three and beta आया है ट्वेंटी बाई ट्वेंटी थ्री, मतलब twenty six by twenty three and twenty by twenty three. अब कोऑर्डिनेट्स एक पॉइंट के निकाल लीजिए। देखिए एक मेरे पास एक पॉइंट अल्फा है ट्वेंटी सिक्स बाई ट्वेंटी थ्री, तो जो दूसरा कोऑर्डिनेट उसका एक्स कोऑर्डिनेट है कितना, five alpha plus four. So five alpha plus four आ रहा है two twenty two upon twenty three. मैं इन कोऑर्डिनेट्स की बात कर रहा हूँ जो आपको ऊपर दिए गए हैं। ये देखिए अल्फा कॉमा, तो यहाँ पे I think twenty upon twenty three आया है। अल्फा का कोऑर्डिनेट कितना आया एक बार देखना पड़ेगा हमें। अल्फा का कोऑर्डिनेट आया है twenty six upon twenty three. Okay, so first point आया है twenty six upon twenty three और दूसरा जो पॉइंट आया है वो आया है two twenty two upon twenty three. Done. So दूसरा जो पॉइंट आया है वो कितना आया है two twenty two upon twenty three, ये आ गया है। अब देखिए इससे जाने वाली एक लाइन का इक्वेशन बनाया तो दो पॉइंट अपन को मिल चुके हैं। लगा दीजिए इक्वेशन दो पॉइंट से जाने वाली लाइन का, y minus y one equal to y two minus y one upon x two minus x one into x minus x one. तो ये देखिए यहाँ पे मैंने फाइनली फार्मूला लगा दिया है और इसको सॉल्व करिए। तो सॉल्व करने के बाद काफ़ी मेहनत करने के बाद इसका आंसर आ रहा है one hundred seven x minus three y minus ninety two equal to zero. तो इसका ऑप्शन देखते हैं। <clears throat> यस, बिल्कुल सही, इसका करेक्ट ऑप्शन है option number four. So this is done. Okay, चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे अब। ओके, देखिए दोस्तों अगला क्वेश्चन बहुत ही आसान है। तो सबसे पहले क्या दिया गया है, A dot B cross C, जिसको मैं लिख सकता हूँ box of A B C. Okay, नीचे B C A cyclic order maintain है, तो बी के बाद सी, सी के बाद ए, जिसको मैं लिख सकता हूँ फिर से क्या ए बी सी ही होता है, बी सी ए लिख लो। और एंड then इसके बाद बी के बाद सी, सी के बाद ए, जिसको मैं लिख सकता हूँ फिर से क्या A B C cyclic order maintain है। एंड then एक अगेन सी के बाद ए के बाद बी, तो इसके बाद फिर से साइक्लिक ऑर्डर मेंटेन है, इसको मैं लिख सकता हूँ ए बी सी। और परंतु अब देखिए सी के बाद बी, बी के बाद ए, भाई सी के बाद तो ए आना चाहिए, मतलब यहाँ पर साइक्लिक ऑर्डर ब्रेक हो चुका है, तो उसको मैं लिखूंगा माइनस का ए बी सी। और नीचे ए के बाद बी के बाद सी, तो ये बिल्कुल है ए बी सी। तो बहुत ही प्यारा क्वेश्चन, ये हो गया वन, ये भी हो गया वन और ये हो गया माइनस का वन। तो वन से वन, वन प्लस वन और क्या हो गया माइनस का वन, तो दो कैंसिल हो गए हैं। करेक्ट आंसर इसका कितना आएगा, सी, यानी कि थ्री करेक्ट आंसर होगा इसका प्लस का one. So it is done. Okay, आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है, the equation of the tangent at the point P T, मतलब कोई पैराबोला का पॉइंट टी है, पैरामीटर मतलब पैरामीट्रिक फॉर्म में है T, where T is any parameter to the parabola y square equal to four x. तो आपको एक पैराबोला दिया गया है और आपके पास टी के टर्म्स में कोई इसकी पैरामीट्रिक कोऑर्डिनेट्स हैं, तो आपको निकालना है इसके इस पॉइंट पर खींची गई टेंजेंट का इक्वेशन। ओके, सो सबसे पहले क्या करेंगे, हमें y, अगर दो तरीके से इस क्वेश्चन को कर सकता हूं मैं, दोनों तरीके से कराता हूं आपको। देखिए सबसे पहले आप पैराबोला आपने बना लिया है, ये आपका parabola y square equal to four a x के पैरामीट्रिक कोऑर्डिनेट होते हैं, याद रखिए इनको, a t square two a t. Now d by d x निकालना पड़ेगा क्योंकि हमको निकालनी है slope. So y square equal to four x को डिफरेंशिएट कर दिया, two y d by d x equals to four a हो गया, तो d by d x equal to कितना हो गया, four a upon four upon two y, two और वाई की वैल्यू रख दीजिए कितनी, इस पॉइंट पर है टू ए टी, तो टू से टू मल्टीप्लाई होकर फोर को फोर कैंसिल कर दिया और ए भी कैंसिल, तो कोऑर्डिनेट <clears throat> सॉरी इस पॉइंट पर यहाँ पर जो स्लोप आ चुका है, याद रखिएगा आप लोग कितना आता है वन अपॉन टी। ओके, इस पॉइंट पर स्लोप कितना आ चुका है वन अपॉन टी। नाउ अब लाइन का इक्वेशन क्या होता है, y minus y one equal to m into x minus x one, तो y माइनस वाई वन कितना है two a t equal to one upon t, slope है x minus a t square, t का मल्टीप्लाई कर दीजिए अंदर, x upon t minus a t, तो y is equal to x upon t plus a t, so t का मल्टीप्लाई करेंगे तो y t is equal to x plus a t square, तो करेक्ट आंसर इसका क्या है, option number two, y t is equal to x plus a t square. एक और तरीका है दोस्तों इस क्वेश्चन को करने का, क्योंकि हमारे पास पैराबोला क्या है, हमारे पास पैराबोला है y square equal to four a x, और जिसके जो पैरामीट्रिक कोऑर्डिनेट है आप जानते हैं पैरामीट्रिक कोऑर्डिनेट इसके हैं इस पॉइंट पर कितने, a t square comma two a t. तो देखिए कैसे कर सकते हैं, आप लोग जानते हैं कि टेंजेंट का जो इक्वेशन होता है वो होता है कितना, वाई स्क्वायर की जगह वाई वाई वन पुट कर दो और फोर इंटू ए और एक्स की जगह है x plus x one upon two put कर दो। आइए अब देखिए यहाँ पे वाई, वाई वन की जगह कौन खेल रहा है, टू ए टी खेल रहा है, यहाँ पर फोर है, यहाँ पर ए है, एक्स की जगह है और यहाँ पर कौन है, ए टी स्क्वायर है और यहाँ पर कौन है, टू है। ओके, टू से टू कैंसिल कर दीजिए तो ये हो गया टू ए। तो यहाँ पर y, okay y y y y y ठीक है, y is equals to four a नहीं बचा है, टू ए बचा है, टू ए अपॉन कितना हो गया two a t, two a t को मैं नीचे ले आया और x प्लस कितना हो गया ए टी स्क्वायर, अंदर कुछ भी नहीं है तो टू ए से टू ए मैंने कैंसिल कर दिया, तो यहाँ पर मेरे पास क्या बच गया, यहाँ पर मेरे पास बच गया y t is equal to x plus a t square. Answer आ गया कितना, y t is equal to x plus a t square. आप ऑप्शन में चेक करिए यही आंसर है। ओके देखो कहाँ गया क्वेश्चन, ऊपर है। ओके सो ऑप्शन में देखिए y t is equal to x plus a t square. तो ये थे दोस्तों दो मेथड इस सवाल को करने के करने के। Okay so this question is done. Okay move to the next question. आइए देखिए अगला क्वेश्चन क्या कहता है, find the minimum value of four to the power sine square x plus plus four की power cos square x. Okay तो देखिए कंसेप्ट होता है A M is greater than G M, यानी कि समांतर माध्य जो होता है गुणोत्तर मध्य से क्या हुआ करता है, ज़्यादा हुआ करता है। तो देखिए किस तरीके की प्रॉपर्टी इस्तेमाल करेंगे हम।
Four to the power sine square x plus four to power cos square x upon two, क्योंकि हमारे पास दो नंबर ट्रीट हो रहे हैं क्या, फोर की power sine square x plus cos square x, तो upon two is greater than, ये ए एम हो गया and this is greater than G M, G M is the four की power sine square x into four की पावर कॉस स्क्वायर एक्स। आइए तो four to the power sine square x plus four to power cos square x upon two is greater than और इक्वल टू फोर की power sine square x plus cos square x की होल पावर कितनी, वन बाई टू, क्योंकि ये क्या है जी एम है, you know geometric mean कितना होता है दो नंबर का, ए इंटू बी की पावर वन बाई टू। तो ये देखिए फोर की power sine square x cos square x को रोल के लिए टू पर चला जाएगा और ये बन जाएगा फोर की पावर वन की whole power one by two, यानी फोर की पावर वन बाई टू मतलब हो गया टू इंटू टू। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, इसकी मिनिमम जो वैल्यू होगी फोर होगी, मतलब इसकी मिनिमम वैल्यू क्या आ रही है, आंसर है correct C four, done. Okay चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, if f x equal to three plus five by upon two then find the value of two x cube minus six x square plus seventeen x plus twelve, आपको इसकी वैल्यू निकालनी है। तो देखिए x equal to three plus five upon two दिया है, तो सबसे पहले आप एक काम करिए, ऐसे क्वेश्चंस को करने के लिए आपको एक एक वेरिएबल की एक्सप्रेशन बनानी पड़ेगी। तो फाइव आई को आप कोने में ले लीजिए and two x minus three equal to five i का स्क्वायर, इसको स्क्वायर कर दीजिए तो four x square minus twelve x and plus nine equal to minus twenty five, जिसको सॉल्व करने पर four x square minus twelve x plus thirty four equal to zero. और यदि यदि यहाँ से आप टू कॉमन ले लें तो टू कॉमन लेने के बाद आपके पास एक्सप्रेशन बन जाएगी two x square minus twelve x plus seventeen equal to zero. Okay, अब देखिए आपको क्योंकि इस एक्सप्रेशन की वैल्यू चाहिए है और आपके पास ये एक्सप्रेशन आपके पास आ चुका है कि two x square minus twelve x plus seventeen equal to zero, ये ये एक्सप्रेशन आ चुका है। तो आप जो है इसमें से डिवाइड कर दीजिए, या चाहो तो इसमें से डिवाइड कर दो, इससे डिवाइड करोगे तो थोड़ा ईजी पड़ेगा। तो यदि आप इसमें से डिवाइड करते हैं four x square minus twelve x plus thirty four से तो वन बाई टू टाइम्स जाएगा, और अगर आप इससे डिवाइड करेंगे तो टू टाइम्स जाएगा। सो मैं लिख सकता हूँ two x square minus six x plus seventeen plus twelve equal to half times of half x time of इतना। ओके, और इतनी की वैल्यू हमारे पास कितनी आ चुकी है, जीरो प्लस ट्वेल्व रिमाइंडर में बचेगा। तो क्लियर कहा जाए तो जो रिमाइंडर आता है वही आंसर होता है, क्योंकि इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी zero, so half of x multiply by zero plus twelve, तो करेक्ट आंसर कितना होगा जो आपका रिमाइंडर बचेगा इसको डिवाइड करने के बाद। बट याद रखिएगा डिवाइड करने के बाद ही जो रिमाइंडर बचेगा वही आपका करेक्ट आंसर होगा। तो इस तरीके से क्वेश्चन बड़ी आसानी से हमने कर लिया, so it is done. Correct answer इसका क्या है भाई, ट्वेल्व है। ओके, सो डन। ओके चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत इजी क्वेश्चन है, कह रहा है कि if A and B are the two points, two points with the coordinates minus three comma four and two comma one respectively, then the coordinate C on the line A B produce such that A C equal to two B C. कह रहा है कि then the coordinate on C, मतलब कि सी पॉइंट के आपको कोऑर्डिनेट निकालना है इस तरीके से A C equal to two B C. तो ऐसा रेशियो टाइप का कभी भी कोई क्वेश्चन आए तो सबसे पहले रेशियो को लिख लीजिए, A C equal to two B C and A C upon B C equal to कितना मिल जाएगा आपको टू के अपॉन के, मतलब जो ए सी है वो उसकी लेंथ कितनी है एटलीस्ट मतलब टू के पार्ट्स में है।
और बी सी की जो लेंथ है वो कितने पार्ट्स में है, के पार्ट्स में है, तो एग्जैक्टली ये भी कितने पार्ट में होगा, के पार्ट में ही जाएगा। ओके, सो कितना रेशियो हो गया, के रेशियो की मतलब ये क्या बनेगा, मिड पॉइंट बनेगा। ओके, तो ये क्या है अपने पास में, मिड पॉइंट है। सो इसको अननोन पॉइंट को एक्स कॉमा वाई मान लीजिए। अब मिड पॉइंट की प्रॉपर्टी लगा लीजिए, two is equals to minus three plus x upon two. Okay, two two ज़ा फोर प्लस थ्री कितना हो जाएगा, सेवन। तो पहला पार्ट आएगा एक्स इक्वल टू सेवन। चलिए तो सेवन इसमें भी है, सेवन इसमें भी है, तो ये दो आंसर तो क्रॉस हो गए। अब इसके बाद वाई वाला कोऑर्डिनेट लगाते हैं, तो one is equals to one plus y plus four upon two, तो two minus four, okay, two minus four, क्योंकि टू वन जा टू माइनस फोर, आंसर कितना आएगा माइनस टू, तो करेक्ट आंसर इसका कितना आ जाएगा, y is equals to minus two, तो करेक्ट आंसर होगा इसका seven comma minus two is the correct answer. Okay, तो इसका आंसर होगा सेवन कॉमा माइनस टू का answer thirty three, answer number three. तो कितना ईजी क्वेश्चन आया है देखिए, मतलब टेंथ क्लास का क्वेश्चन कह सकते हैं आप इसको, ये जो सेक्शन फार्मूला का कंसेप्ट यहाँ पर इस्तेमाल हुआ है। ओके डन। ओके चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। जो अगला क्वेश्चन है एब्स्ट्रैक्ट एल्जेब्रा से है। सो क्वेश्चन है कि आइडेंटिटी परमुटेशन मतलब इकाई क्रमचय समूह एक कैसा समूह। देखिए यहाँ पे आइडेंटिटी परमुटेशन ग्रुप लिखना चाहिए था, यहाँ पे इंग्लिश में ग्रुप नहीं लिखा है बट हिंदी में सही लिखा है समूह। तो आपको बताना है कि किस प्रकार का समूह होता है, odd permutation, even permutation, cyclic permutation and transport, transposition, okay पक्षांतरण। तो करेक्ट आंसर इसका क्या है, इसको आपको याद कर लेना चाहिए क्योंकि ये एब्स्ट्रैक्ट एल्जेब्रा का बीएससी वाला पार्ट है। So correct answer is even permutation. Okay, so इसका करेक्ट आंसर है इवन परमुटेशन। डन। चलिए आइए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है अगला, कह रहा है एफ एक्स इक्वल टू आपके पास में है four sine cube x minus six sine square x plus twelve sine x plus hundred is strictly. आपसे पूछा गया है कि बताइए ये जो फंक्शन है ये क्या, इस फंक्शन का क्या नेचर है। ओके, आपको ये बताना है। तो आइए देखते हैं, सॉल्व करते हैं। सबसे पहले क्या करिए, फंक्शन को उठा लीजिए, फंक्शन को वाई मान लीजिए, थोड़ा छोटा हो जाएगा। Y equal to four sine cube x minus six sine square x plus twelve sine x plus hundred आपने कर लिया। ओके, अब इसको डिफरेंशिएट कर दीजिए तो देखिए फोर थ्री ज़ा twelve sine square x into cos x minus twelve sine x cos x, okay plus twelve cos x और सौ का तो जीरो हो गया। अब डी बाई डी एक्स के लिए सबसे पहले इसके पेयर बनाइए, कॉमन लीजिए, तो ट्वेल्व कॉस एक्स आपने कॉमन ले लिया, sine square x minus sine x plus one. अब सबसे पहले मैंने क्या किया, इसको, इसका मैंने डिस्क्रिमिनेंट निकाला, तो डिस्क्रिमिनेंट मेरा जो है लेस देन जीरो आ गया। ओके, डिस्क्रिमिनेंट जो मेरा है इसका कितना आ गया, लेस देन जीरो, मतलब कि इसके रियल रूट्स पॉसिबल नहीं होंगे। अब उसके बाद जो है डिस्क्रिमिनेंट लेस देन जीरो आने के बाद देखिए इसका जो फर्स्ट कोफिशिएंट है क्या है, इसका फर्स्ट कोफिशिएंट जो आ रहा है वन आ रहा है, मतलब इसका जो पैराबोला बनेगा वो रियल एक्सेस के ऊपर बनेगा, मतलब इसकी वैल्यू हर जगह क्या आने वाली है, पॉजिटिव आने वाली है। फिर भी यहाँ पर मैंने इसको सॉल्व कर दिया है जिससे कि आपको कंफर्म हो जाए कि इसकी वैल्यू पॉजिटिव ही आएगी। ओके, और बाकी आप क्वाड्रेटिक इक्वेशन के कंसेप्ट से भी देख सकते हैं कि इसकी वैल्यू हमेशा पॉजिटिव आएगी, मतलब ग्रेटर देन जीरो आएगी, इसकी वैल्यू कहीं भी जीरो हो नहीं सकती है। ओके, चलिए एनीवे, तो अब देखिए अपने पास 12 कॉस एक्स है, तो 12 cos x sine square x और minus sine x plus one को मैंने middle term splitting sorry completing the square method से 12 cos x sine square x minus two का मल्टीप्लाई टू का डिवाइड और वन बाई फोर का ऐड किया और वन बाई फोर माइनस किया, तो ये बन गया मेरे पास 12 cos x sine x minus one by two का होल स्क्वायर और प्लस थ्री बाई फोर, जो कि ऑलवेज पॉजिटिव आपको दिख रहा है। मतलब कि पूरा का पूरा जो है इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग होने का ठेका किसके ऊपर है, ट्वेल्व कॉस एक्स के ऊपर। अब ट्वेल्व तो पॉजिटिव है, देखिए कॉस एक्स जहाँ पे निगेटिव होगा वहाँ पर फंक्शन आपका डिक्रीजिंग होगा, जहाँ पॉजिटिव होगा वहाँ पर इंक्रीजिंग होगा। ओके, तो चारों ऑप्शन में जो कॉस एक्स निगेटिव हो रहा है इसमें दे रहा है, ओके सही तरीके से, तो इसमें डिक्रीजिंग होगा फंक्शन। फंक्शन जो आपका है निरंतर ह्रासमान होगा कितने में, पाई बाई टू से लेकर के पाई में फंक्शन आपका एक दिश डिक्रीजिंग निरंतर ह्रासमान होगा। So it is completely decreasing, said to be in option number three is done. Okay, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही आसान है, मतलब क्लास टेंथ का क्वेश्चन दे दिया यहाँ पे। क्या कह रहा है क्वेश्चन में, क्वेश्चन में कह रहा है कि if sine theta plus cos theta equal to one then sine two theta, तो क्या करिए स्क्वायर कर दीजिए, अपने आप साइन टू थीटा आपके पास दिख जाएगा। तो साइन थीटा, सॉरी गलत लिख दिया, ओके, तो sine theta plus cos theta is equals to कितना है आपके पास में वन दिया है, तो स्क्वायर कर दीजिए, तो ये बन जाएगा sine square theta plus cos square theta plus two sine theta cos theta is equals to one. One से ये वाला पार्ट कर दीजिए तो आंसर देखिए ये बन गया कितना, ये बन गया आपके पास sine theta and sine two theta is equals to कितना, जीरो, तो करेक्ट ऑप्शन इसका थ्री है, sine two theta equals to zero, done. Okay चलिए दोस्तों देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है। अगला क्वेश्चन कह रहा है IQ of a person given by the formula this. Okay तो सबसे पहले मैं बता दूं इस ये फॉर्मूला किसने दिया था, ये फॉर्मूला दिया था टर्मन ने। ओके ये भी एग्जाम में आता है कि ये फॉर्मूला किसने दिया था, टर्मन ने दिया था। और इसके बारे में इसका जो कॉन्सेप्ट दिया था वो किसने दिया था, स्टर्न ने। ओके इसका जो फॉर्मूला, इसका कॉन्सेप्ट कौन दिया था, स्टर्न ने दिया था, मगर इस फॉर्मूले के बारे में कहा था टर्मन ने एग्जैक्टली इस फॉर्मूले को फ्रेम किया था। तो क्या कह रहा है कि आईक्यू का फॉर्मूला ये होता है where mental age M A is the mental age and C A is the chronological age. So IQ is between 80 to 140 for a group of 15 year old children, find the range of their mental age. तो आपको मेंटल एज के बारे में पता करना है। देखिए कहाँ से शुरुआत करें इस क्वेश्चन की, इस क्वेश्चन की शुरुआत कीजिए आप आईक्यू से। ओके आईक्यू देखिए कहाँ से कहाँ तक दिया गया, आईक्यू दिया गया है 80 टू 140। ओके भाई ठीक है, 80 टू 140 आईक्यू दिया गया, लिख लिया हमने। अब आईक्यू का फार्मूला क्या है उसको लिख लीजिए। आईक्यू का फार्मूला है अपने पास में mental age upon chronological age into hundred. Okay so this is lying between 80 to 140। Okay अब एक काम करिए, 100 का डिवाइड कर दीजिए, तो ये 80 अपॉन 100 is between M A. और क्रोनोलॉजिकल एज देखिए आपको इस क्वेश्चन में कितनी दी गई, 50 दी गई है। Group of 50 year year old children, मतलब उसकी वास्तविक आयु जो है वो उसकी 15 साल है। सो 100 का तो डिवाइड कर ही चुके हैं, तो 140 अपॉन 15 यहाँ पे आ जाएगा।
सॉरी हंड्रेड आएगा, जीरो जीरो काटिए, जीरो जीरो काटिए, ओके। अब देखिए फिफ्टीन का और मल्टीप्लाई कर दीजिए तो एट इंटू फिफ्टीन, यदि फिफ्टीन का मल्टीप्लाई करेंगे तो हर जगह से फिफ्टीन हट जाएगा, अपॉन में ten, and this is M A plane बचेगा और आपके पास में ये बचेगा कितना, fourteen upon ten multiply by fifteen. चलिए काटा कूटी करते हैं, पाँच से तीन बार, पाँच से दो बार, ओके, और यहाँ से दो से कितने बार में, चार बार, ओके, तो तीन चार कितना हो गया, बारह, मतलब मेंटल एज की जो मिनिमम वैल्यू आ गई है कितनी आ गई है, ट्वेल्व। तो आगे कुछ सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं है, पहला ऑप्शन लगा दे ट्वेल्व, आपका एक सेकंड भी बच गया तो बहुत बड़ी बात है एग्जाम के लिए। पल पल बहुत इंपॉर्टेंट होता है। पाँच गुणे दो दस, पाँच तीन पंद्रह, यहाँ तो मैं सॉल्व कर रहा हूँ, दो सात चौदह, सात तीन इक्कीस, ओके। सो जो मेंटल एज होगी वो कहाँ से कहाँ तक, ट्वेल्व से लेकर के ट्वेंटी वन तक इसकी बदलेगी, okay. So done, this question is done, okay. चलिए दोस्तों अगला क्वेश्चन करते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है if the coefficient of r r plus one and r plus two term of expansion one plus x to the power fourteen are in A P. कह रहा है वन प्लस एक्स की पावर फोर्टीन की जो एक्सपेंशन है कि इसके ये जो टर्म्स है आपके कौन कौन से टर्म्स हैं, आर्थ, आर प्लस वन और आर प्लस टू टर्म अगर इसके ए पी में है तो बताइए कि आर का मान क्या होगा। तो देखिए इसको करने का तरीका क्या है, हाँ इसके सबसे पहले कोफिशिएंट निकाल लीजिए, तो बहुत ईजी है कि भाई देखिए आरवे टर्म के जो कोफिशिएंट क्या होते हैं, N C R minus one, R plus one के क्या होते हैं एन सी आर, और आर प्लस वन वे के क्या होते हैं, आर प्लस टू के क्या होते हैं, N C R plus one. अब कह रहा अगर ये ए पी में है तो two times of N C R equal to N C R minus one plus N C R plus one, okay. Two times of N C R equal to N C R minus one plus N C R plus one. अब ये देखिए ये खुद में एक बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला हुआ करता है, इसको नोट कर लीजिए, ये फार्मूला है। अब यहाँ आपके पास इसके बाद दो रास्ते हैं इसको करने के, कि या तो आप इसको पूरा का पूरा सॉल्व करिए या इसको किसी ट्रिक से करिए। देखिए इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे आपको समझ में आ जाएगा। ये आपके पास स्टेटमेंट है। अब आप इसके बाद इसको ओपन करेंगे तो two into fourteen C R equals to fourteen C R minus one plus fourteen C R plus one, two times of fourteen C R equal to fourteen C R minus one plus fourteen C R plus one. अब एक रास्ता है कि आप इसको पूरा का पूरा सॉल्व करिए, ओके। <coughs> एक रास्ता है कि आप इसको पूरा का पूरा क्या करिए, सॉल्व करिए। तो इसको पूरा का पूरा आप सॉल्व करेंगे, देखिए आपको भारी मेहनत करनी पड़ेगी और इसके बाद एक क्वेश्चन यहाँ पर आकर के रुक जाएगा और इसके बाद आपकी हालत और ख़राब हो जाएगी, क्योंकि इसके बाद जो है आपको इसको सिंप्लीफाई करने में बहुत सारा दिक्कत उठानी पड़ेगी। तो मैं ये कहूँगा कि इसको इस तरीके से सिंप्लीफाई मत करिए, इसके साथ एक और कंसेप्ट लगाइए। यहीं पर आप आर का मान पुट कर करके देखिए कि क्या सेटिस्फाई हो रहा है कि नहीं हो रही है, ये आइडेंटिटी जो है सेटिस्फाई हो रही है कि ये नहीं हो रही है। आइए देखते हैं।
तो चलिए इस क्वेश्चन को अब ऑप्शन से करते हैं। तो ऑप्शन में देखिए सबसे पहले आपके पास क्या है, फाइव एंड एट, मतलब आर की दो पॉसिबल वैल्यू है फाइव एंड एट। अगर आप यहाँ पर आर की वैल्यू फाइव रखते हैं देखिए तो आपको समझ में आ जाएगा आंसर ये क्यों नहीं, क्यों है और क्यों नहीं है। फोर्टीन सी फाइव आप यहाँ पे रखते हैं, that is equal to fourteen C कितना हो जाएगा आपके पास में, आपके पास में ये हो जाएगा फोर्टीन सी फाइव रखने पर ये हो जाएगा आपके पास कितना, फोर्टीन सी पाँच में से एक गया चार, और ये हो जाएगा कितना प्लस फोर्टीन सी पाँच प्लस एक कितना हो गया, छः हो गया। अब एक चीज़ आप जानते हैं कि N C R equal to होता है कितना, N C N minus R, मगर फोर्टीन सी फाइव की वैल्यू कितनी होगी, ये होगा same relation that is equal to fourteen C nine. Okay, मतलब फाइव के साथ साथ यह नाइन को भी सपोर्ट करेगा एक्सप्रेशन, बट ये फाइव के साथ एट है तो ये सपोर्ट नहीं करेगा, और ये फाइव के साथ नाइन है तो ये सपोर्ट करेगा, बिल्कुल सही। और साथ ही साथ मैं आपको एक बार और बता दूँ कि देखिए इसमें फाइव प्लस नाइन का सम कितना मिल रहा है, फोर्टीन मिल रहा है आपको। ओके, तो five plus nine equal to कितना है, फोर्टीन। अदर किसी में भी आपको जो सम है वो फोर्टीन नहीं मिल रहा है। देखिए चार और नौ का सम तेरह नहीं है, छः और सात का सम तेरह है, यहाँ पे भी तेरह है, बट हमको कितना चाहिए, हमको चाहिए फोर्टीन। तो करेक्ट जो हमको आंसर मिलेगा वो किसमें मिलेगा, फाइव प्लस नाइन में, because five plus nine equal to fourteen. तो करेक्ट आंसर हमारा कितना हो गया इसका, हमारा आंसर होगा इसका बी ऑप्शन, यानी कि टू। ओके डन। ओके तो दोस्तों एक तो ये तरीका आपने देख लिया इसको शॉर्ट ट्रिक का। एक और तरीका मैं आपको बता रहा हूँ जिसको आप direct as a result save कर सकते हैं। If the coefficient of r r plus one and r plus two term of A P are in A P of expansion one plus x to the power n, जहाँ पर एन कोई पॉजिटिव इंटीजर है, सॉरी पॉजिटिव नेचुरल नंबर है, तो आर इक्वल्स टू कितना होगा, आर इक्वल्स टू होगा n plus minus under root n plus two by two. एक बार फिर से नोट कर लीजिए, आर इक्वल्स टू कितना होता है, n plus minus under root n plus two by two. इसे सॉल्व कर सकते हैं तो यहाँ पे एन आर एन की वैल्यू कितनी, fourteen, so it would be fourteen plus minus under root fourteen plus two by two, तो ये हो जाएगा fourteen plus minus root sixteen by two. So correct answer कितना हो जाएगा, fourteen plus minus four by two, तो fourteen plus four that is equal to eighteen by two, जो कि हो जाएगा नाइन, और ten by two that is equal to five. So ये हो गया इसका सोल्यूशन। ओके दोस्तों देखिए अगला क्वेश्चन बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, बहुत कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, टफ बिल्कुल नहीं है मगर बहुत फंडे लगे हुए इसमें। देखिए कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को। कह रहा है let A B C are the three non zero vector. Brightness बढ़ा लीजिएगा थोड़ा सा, शीट की ब्राइटनेस कम है यहाँ पे। Let A B C be the three non zero vector such that vector C is a unit perpend unit vector perpendicular to both A and B. So, uh, if the angle between A and B is pi by six then find the value of box A B C का होल स्क्वायर। देखिए जो जो इन्फॉर्मेशन दी गई सबसे पहले आप लिख लो। कह रहा है कि तीनों unit A B C with three non zero vectors, तीनों non zero vector such that C is a unit vector, तो mod C equals to one and perpendicular to both A and B, मतलब सी ए के भी परपेंडिकुलर है, सी अगर बी के भी परपेंडिकुलर, मतलब सी ए और बी से जाने वाले प्लेन के परपेंडिकुलर है, मतलब सी जो होगा वेक्टर वो ए क्रॉस बी के पैरेलल होगा, सी जो होगा ए क्रॉस बी के पैरेलल होगा। और अगर सी ए क्रॉस बी के पैरेलल है तो मैं लिख सकता हूँ कितना कि A cross B equals to lambda C. Okay, A cross B equal to lambda C. हमेशा छोटे वाले वेक्टर के साथ लैम्डा लगाया करिए। आप सोचेंगे कि C equal to lambda times of A cross B, हाँ लगा सकते हो वो भी, But A cross B equal to क्या कर दो, लैम्डा सी, तो ज़्यादा बेटर रहेगा। ओके, फ़ायदा रहेगा उससे, देखो अभी आगे पता चलेगा। तो अब देखिए, अब आपके पास में क्या है, अब है ए बी सी का square that is equal to A dot B cross C. इसको मैं A cross B dot C भी लिख सकता हूँ, बिल्कुल साइक्लिक ऑर्डर मेंटेन है। नाउ ए क्रॉस बी की वैल्यू किसके इक्वल है, ए क्रॉस बी की वैल्यू जो है वो किसके इक्वल है, लैम्डा सी के इक्वल है। तो ए क्रॉस बी किसके इक्वल है, लैम्डा सी। तो लैम्डा सी डॉट सी का स्क्वायर, अब यहाँ देखिए सी डॉट सी अंदर रहेगा, लैम्डा को अब बाहर कर दीजिए तो ये लैम्डा स्क्वायर हो गया और सी डॉट सी कितना हो जाएगा बेटा, मॉड सी, तो मॉड सी का स्क्वायर इक्वल टू हो गया कितना, लैम्डा स्क्वायर। ओके, तो ये अपने पास में कितना आ गया, लैम्डा स्क्वायर। डन। अब देखिए आपको मतलब लैम्डा स्क्वायर की वैल्यू निकालनी है। ऑल टोटल आपका क्वेश्चन का आंसर है लैम्डा स्क्वायर, मतलब जो भी आंसर आएगा पूरे के पूरे स्क्वायर में आएगा और आपको लैम्डा की वैल्यू निकालनी है कि लैम्डा की वैल्यू क्या है। तो देखिए यहाँ से क्वेश्चन दोबारा उठाएँगे हम लोग कि C is parallel to A cross B, so A cross B equal to lambda C. यहाँ से हम क्वेश्चन वापस उठाएँगे, A cross B equals to देखिए लैम्डा सी। नाउ अब इसके बाद में देखिए A cross B equal to lambda C है, तो आप दोनों तरफ का अगर आप इसको मॉड ले लेते हैं, ओके, दोनों तरफ का मॉड ले लेंगे तो mod of A cross B is equals to mod of C lambda. Mod लेने से क्या हो जाएगा, हमारे पास में साइन थीटा इन्वॉल्व हो जाएगा यहाँ से, क्योंकि दोनों वेक्टर इक्वल हैं तो मैग्नीट्यूड भी इक्वल होंगे। ओके, दोनों वेक्टर इक्वल्स के मैग्नीट्यूड इक्वल होते हैं। So mod of A mod of B sine theta is equals to C lambda. Now theta आपको पाई बाई सिक्स दिया है तो कितना आ गया, mod of A mod of B into pi by six की वैल्यू वन बाई टू। तो ये लैम्डा की वैल्यू आ चुकी है, बट हमें क्या निकालना है, लैम्डा का स्क्वायर। सो आंसर आ जाएगा mod A square mod B square one by four, answer one by four A mod A square mod B square. तो देखिए आंसर कौन सा है, one by four mod of A square mod of B square. तो करेक्ट आंसर देखिए इसमें स्क्वायर नहीं लगा है, ये नहीं होगा, ये तो होगा ही नहीं। ओके, यहाँ पर एक मिनट एक मिनट एक minute, one by four mod of A square mod of B square होना चाहिए ना। सो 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 एक बार मॉड ऑफ ए स्क्वायर क्यों नहीं आ रहा है, मतलब ऑप्शन में यहाँ पे one by four mod of A square mod of B square, तो ऑप्शन नंबर थ्री होना चाहिए, बट I think misprint हो गई है यहाँ पर। ओके, यहाँ पर क्या हो गई है, मिसप्रिंट हो गई, तो ऑप्शन नंबर सी ही होगा और करेक्ट ऑप्शन होगा one upon four mod of A square mod B square. But यहाँ पे स्क्वायर नहीं लगा हुआ है तो ये थोड़ी सी मिसप्रिंट मुझे लग रही, क्योंकि मैंने ऑप्शन में तो कहीं पर ए मिसिंग किया नहीं है। A cross B equal to lambda C है, तो A cross B equal to lambda C का mod A mod B sine theta is equals to C है, वन लैम्डा हो जाएगा यहाँ से, तो वन अपॉन टू और मॉड ए मॉड बी ये अपने पास A mod A mod B is equals to one by two lambda, तो लैम्डा का स्क्वायर कर देंगे तो ए स्क्वायर बी स्क्वायर दोनों ही सेम आएगा। हाँ, तो मतलब हमारे सोल्यूशन में कोई गलती नहीं है, कोई क्वेश्चन का जो सोल्यूशन है वो थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है। ओके, तो करेक्ट आंसर अपना कितना होगा, करेक्ट आंसर अपना होगा यही जो आपने देख लिया है, one upon four A square और बी स्क्वायर। डन।
चलिए दोस्तों देखिए अगला क्वेश्चन, बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन करते हैं। पूरा का पूरा ये दिमागी उपज का क्वेश्चन है, मतलब पूरा इसमें आपको मेंटल मैथ लगानी है एक तरीके से। कह रहा matrix of order three cross three are formed by using the elements of a set minus three two minus one zero one two three. मतलब कि टोटल आपके पास कितने एलिमेंट है, सात एलिमेंट हैं, इनको यूज करके एक मैट्रिक्स बनाया गया है। Then probability that matrix is either by symmetric और बाई स्क्यू सिमेट्रिक। तो मैट्रिक्स के सिमेट्रिक या स्क्यू सिमेट्रिक होने की प्रोबेबिलिटी आपको निकालनी है। तो देखिए किस तरीके से निकालेंगे मैट्रिक्स के सिमेट्रिक या स्क्यू सिमेट्रिक, मतलब कि symmetric union skew symmetric matrix आपको निकालना है प्रोबेबिलिटी की फॉर्म में। चलिए तो देखिए टोटल मैट्रिक्स बनाते हैं तो हर एलिमेंट हर पोजीशन के लिए कितने सेवन दावेदार हैं और टोटल नाइन पोजीशंस होंगी, तो टोटल कितने बन गए seven to the power nine. अब आप जानते हैं कि सिमेट्री में क्या हुआ करता है, सिमेट्रिक में ये प्लेस कुछ भी हो सकती हैं, तो इनमें सात सात प्लेसेस आ सकती हैं, ओके, इनको कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे सेवन डिजिट सेवन डिजिट यहाँ पे सेवन आ सकते हैं, बट याद रखिएगा मैट्रिक्स में इसके सिमेट्रिक मैट्रिक्स में जो यहाँ होता है वो यहाँ पे होता है। तो सेवन प्लेस के बाद यहाँ पर कोई एक ही चॉइस होगी, इधर भी सेवन के बाद कोई एक ही चॉइस होगी और इधर भी सेवन के बाद कोई एक ही चॉइस होगी। तो टोटल कितने अपने पास में टोटल वेज कितने बन गए, कितने परमुटेशंस बन गए हैं, one two three four five six, तो seven to the power six permutations बने हैं। अब स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स निकालते हैं। देखिए तो स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स में हमारे पास ये प्लेस फिक्स होती है, because यहाँ पे क्या होता है स्क्यू सिमेट्रिक मैट्रिक्स में जीरो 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 होता है, तो इसको तो फिक्स कर दीजिए, one place one place one place, zero के अलावा कोई यहाँ पे प्लेस नहीं ले सकता है। अब इसके बाद अगर आप यहाँ, यहाँ पर आप सात डिजिट रखते हैं, कोई सेवन डिजिट, तो उसका निगेटिव यहाँ पर आएगा, ओके। तो थ्री का माइनस थ्री, माइनस टू का टू, जीरो, वन का वन, टू का टू और जीरो का तो जीरो ही होता है निगेटिव, तो कोई एक यहाँ पे आ जाएगा, ओके। तो इसका जस्ट निगेटिव आएगा। तो सेवन के लिए यहाँ पर कोई एक डिजिट बनेगा, इस सेवन के लिए यहाँ पर कोई एक डिजिट बनेगा और इस सेवन के लिए कोई यहाँ पर एक डिजिट बनेगा। तो number of skew symmetric cases कितने होते हैं, सेवन टू the power three. तो आइए निकालते हैं probability A union B equal to P A plus P B minus P A intersection B. तो P A equal to seven to the power six upon seven to the power nine, P B equal to seven to the power three upon seven to the power nine minus P A intersection B. देखिए दोनों के केसेस में एक आपने देखा है, क्योंकि यहाँ पे मैंने सात केसेस लिए हैं, तो एक केसेस बनेगा जीरो जीरो वाला, मतलब एक नल मैट्रिक्स बनने का भी चांसेस है, ओके। तो नल मैट्रिक्स के सारे केसेस आप यहाँ पे क्या करेंगे, रिमूव कर देंगे। तो नल मैट्रिक्स का एक केस बनेगा तो उसकी प्रोबेबिलिटी कितनी जनरेट होगी, one upon seven to the power nine. तो इसका करेक्ट आंसर क्या है, one upon seven to the power three plus one upon seven की power six minus one upon seven की पावर नाइन। मतलब करेक्ट आंसर आपका क्या है, D is the correct option, okay, so it is done. चलिए अगले देखिए, अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं और इसको हम चाहेंगे कि हम इसको वेन डायग्राम से सॉल्व करें। कह रहा है एक क्लास है 175 student, the number of student. तो <coughs> देखिए सबसे पहले ये देखिए कि यहाँ पर जो टोटल क्लास में कितने स्टूडेंट है, 175 स्टूडेंट है, मतलब टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट इसमें है कितने, 175। तो मैं इसको मान सकता हूँ कि N A union B union C total equal to कितने हैं, 175।
The number of student studying one or more subject given below आपको दिया गया है। देखिए मैथमेटिक्स में सौ बच्चे पढ़ रहे हैं तो सबसे पहले एक मैथमेटिक्स का छल्ला बना लीजिए। देखिए तो मैथमेटिक्स में कितने बच्चे हैं? सौ। इसको नाम एम दे दीजिए। और इसके बाद कह रहा फिजिक्स में सत्तर बच्चे हैं तो पक्का कॉमन तो होगा ही, बाद में करना ही पड़ेगा, तो इसलिए एक काम करते हैं फिजिक्स में कितने बच्चे हैं यहाँ पे सत्तर बच्चे ले लीजिए। अब इसके बाद कह रहा है कि मैथमेटिक्स एंड केमिस्ट्री, फिजिक्स में सत्तर, सॉरी फिजिक्स में सत्तर बच्चे हैं, केमिस्ट्री में फोर्टी सिक्स बच्चे हैं, तो ये ले लीजिए केमिस्ट्री का छल्ला, केमिस्ट्री में कितने हैं? फोर्टी सिक्स हैं। ओके, केमिस्ट्री में फोर्टी सिक्स है। अब सबसे पहला काम ये कर कर देखा करिए कि तीनों कौन पढ़ रहे हैं, कितने पढ़ रहे हैं। तो तीनों पढ़ने वाले देखिए मैथमेटिक्स, फिजिक्स एंड केमिस्ट्री पढ़ने वाले टोटल एटीन बच्चे हैं। अब ये देखिए ये एटीन है। ओके, अब इसके बाद देखिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ हो चुकी है। अब मैथमेटिक्स एंड फिजिक्स थर्टी बच्चे हैं, तो ये मैथमेटिक्स वाला है, फिजिक्स वाला है, थर्टी बच्चे हैं। थर्टी में से अठारह ऑलरेडी हो चुके हैं, तो बचे कितने? बारह। Okay, mathematics and physics thirty हो चुके हैं। Then इसके बाद है मैथमेटिक्स एंड केमिस्ट्री ट्वेंटी एट बच्चे, ये है मैथमेटिक्स, ये है केमिस्ट्री ट्वेंटी एट, जिसमें से अठारह ऑलरेडी इंक्लूडेड है तीनों सब्जेक्ट में, तो ट्वेंटी एट करने के लिए ये कितने बचेंगे यहाँ पे? दस बच्चे बचेंगे, ठीक है ना। Then इसके बाद क्या है, physics and chemistry eighteen student है। फिजिक्स एंड केमिस्ट्री कितने हैं? एटीन स्टूडेंट, मतलब यहाँ पर कोई भी बच्चा जो है ओनली फिजिक्स केमिस्ट्री नहीं पढ़ रहा है। Okay, zero. The total number of student enrol in mathematics alone, आपको बताना है कि मैथमेटिक्स में टोटल पढ़ने वालों की संख्या कितनी है, तो अठारह और बारह तीस, और तीस और दस कितने हो गए? चालीस। तो मैथमेटिक्स के टोटल बच्चे कितने बचेंगे जो फ्रेशली मैथमेटिक्स पढ़ रहे हैं, टोटल स्टूडेंट कितने होंगे? सिक्सटी। तो करेक्ट आंसर इसका कितना आएगा? Sixty will be the correct answer. तो ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही आंसर है। डन। ओके, चलिए देखिए अगला क्वेश्चन बहुत ईजी है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड नाइन कह रहा है in a survey of fifty five student it is found that thirty student read newspaper. देखा गया कि तीस लोग न्यूज़पेपर पढ़ते हैं ए, बीस लोग पढ़ते हैं न्यूज़पेपर बी, और और उसके बाद में कह रहा है कि सात लोग दोनों newspaper read both newspaper A and B. तो बोलना है कि ऐसे लोगों की संख्या बताओ, the number of student would read none of the newspaper, जो कोई भी न्यूज़पेपर नहीं पढ़ते हैं। तो देखिए यूनिवर्सल सेट में आपके पास टोटल कितने फिफ्टी फिफ्टी फाइव स्टूडेंट, क्योंकि सर्वे किया गया उसमें कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो कोई नहीं पढ़ते होंगे। तो आप सबसे पहले यूनियन निकाल लीजिए। यूनियन आपके पास कितना आ गया? फोर्टी थ्री। और देखिए ना ए पढ़ने वाले ना बी पढ़ने वाले, that is equal to union में से ए यूनियन बी पढ़ने वाले, that is equal to answer इसका कितना आएगा? ऑप्शन नंबर बी जिसका है ट्वेल्व। ओके, सो डन। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन नंबर है वन हंड्रेड टेन जिसको सॉल्व करेंगे। सो 110 क्वेश्चन नंबर में क्या दिया गया है, देखिए कह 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 रहा है कि x square plus one log of x square plus one minus two log x upon x की पावर फोर डी एक्स का इंटीग्रेशन आपको करना है। चार रिजल्ट दिए गए हैं, कौन सा सही है। तो सबसे पहले देखिए इसको किस तरीके से संभालेंगे इस क्वेश्चन को। X log of x square log a minus log b की प्रॉपर्टी लगाएंगे तो log of x square plus one upon x square, जिसको ब्रेक करने के बाद ये आपके पास क्या बन रहा है, ये आपके पास बन रहा है Log of one plus one upon x square. देखिए ये थोड़ी सी हमारी हेल्प करेगा। यहाँ से क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर प्लस वन में हम एक्स को तोड़ के इसको दे देंगे, तो एक्स को तोड़ के देने के बाद क्या बन जाएगा, देखिए एक्स की पावर फोर था, इसको एक्स को तोड़ करके दे देंगे, तो जब एक्स को तोड़ के दे देंगे तो रूट के अंदर का जो जैसे एक्स, इसको चलिए मैं लिख देता हूँ कितना, एक्स इंटू एक्स का क्यूब। ओके, तो रूट के अंदर ये जो एक्स जाएगा, जब ये रूट के अंदर जाएगा इसके अंदर, तो एक्स यहाँ से हटने के बाद किसका काम करेगा, एक्स स्क्वायर का काम करेगा, क्योंकि रूट के अंदर हो चुका है वो। तो जो इसको ब्रेक कर देगा one upon one plus x square को, इसका फ़ायदा ये मिल गया। देखिए one upon one plus x square अब हमारे पास दो बार बन चुका है, और one upon one plus x square को यदि टी मानते हैं तो रूट इसका आता है, तो इसका जो डिफरेंशिएशन आता है कितना आता है, minus two upon x cube, ठीक है ना। तो one upon one plus x square को टी ले लिया तो minus two upon x cube इसका क्या आ गया, इसका डेरिवेटिव आ गया, तो माइनस वन, तो d x upon x cube कितना आ जाएगा, minus of d t by two, minus of d t by two इसका आ चुका है। अब देखिए तो यहाँ पे वन अपॉन एक्स क्यूब को मैं लिख दूंगा माइनस का डी टी, ये माइनस छोटा सा बन रहा है अपॉन में टू, और ये क्या हो चुका है, ये हो चुका है लॉग रूट लॉग टी, ये बन चुका है, और ये रूट टी और इसके बाद ये डी टी, तो माइनस जिंदाबाद बाहर है। और यहाँ पर देखिए टी की पावर वन बाई टू में ब्रेक कर दिया और लॉग टू में अब आईलेट का रूल लगा करके ये बन जाएगा फर्स्ट फंक्शन और ये बन जाएगा सेकंड फंक्शन। तो चलिए रूल लगाते हैं, माइनस वन बाई टू बाहर है, first function into second function का इंटीग्रेशन, तो टी की पावर वन बाई टू का कितना हो जाएगा, टी की power three by two upon three by two पलट करके टू बाई थ्री, टी की power three by two minus integration of differentiation of first function one upon t into integration of two upon three और लॉग के और टी की पावर थ्री बाई टू, जिसको मैं लिख सकता हूँ टी रूट टी। ये देखिए मैंने इसको टी रूट टी लिख दिया है, और जिससे फ़ायदा क्या होगा कि इस टी से एक टी जो है यहाँ पे कैंसिल हो रहा है। ओके, एक टी से एक टी अपने पास में कैंसिल हो गया, ये वाले टी से ये वाला टी कैंसिल हो गया, जिससे मेरे पास क्या बन चुकी है आइडेंटिटी, मेरे पास बन चुका है minus one upon two log t two upon three t की पावर थ्री बाई टू और माइनस का टू बाई थ्री और रूट टी का इंटीग्रेशन जो है, देखिए रूट टी का जो फिर से इंटीग्रेशन है कितना आ जाएगा, टी की power three by two upon three by two. Yes yes, तो ये देखिए कुछ इस तरीके से था, हम यहाँ पर थे। इसके बाद हमने क्या कर दिया, इसका फिर से इंटीग्रेशन अंदर का पार्ट, तो minus one upon two, two upon three log t, ये टी बैठा हुआ है, इंटू टी की power three by two minus two upon three, ये बाहर आ गया, और इसके बाद रूट टी का इंटीग्रेशन फिर से टू अपॉन थ्री टी की पावर थ्री बाई टू। अब देखिए टू अपॉन थ्री यहाँ भी है, टू अपॉन थ्री यहाँ भी है, वन अपॉन टू का यदि मैं मल्टीप्लाई करता हूँ माइनस साइन का तो ये वाला पार्ट प्लस हो जाएगा, टू से टू कैंसिल हो जाएगा, वन अपॉन और टू अपॉन नाइन टी की पावर थ्री बाई टू बन के बाहर आ जाएगा, यहाँ टू से टू कैंसिल होगा तो minus one upon three log t और टी की पावर थ्री बाई टू। चलिए समय आ चुका है टी की वैल्यू वापस पुट करने का, two upon nine one plus one upon x square की power three by two minus one by three log t और वन प्लस एक्स स्क्वायर की होल पावर कितना थ्री बाई टू ये है। अब हम यहाँ से चाहें तो कुछ कॉमन ले सकते हैं। देखिए one plus one upon x square common आ रहा है, इसको एलसीएम ले लेंगे तो one x square plus one upon x square की whole power three by two पूरे से कॉमन है। अगर मैं यहाँ से वन अपॉन नाइन कॉमन निकाल लूँ जैसा कि ऑप्शन में दिए गए हैं, तो वन अपॉन नाइन ऑप्शन कॉमन निकालने के बाद यहाँ पर केवल टी छोड़े टू छोड़ेगा और वन अपॉन नाइन कॉमन लिया तो यहाँ पर नाइन जाएगा तो थ्री बच जाएगा, थ्री लॉग टी। ओके, तो one upon nine x square plus one upon x square की power three by two, two minus three log x square plus one upon x square. फिलहाल यहाँ तक इसका आंसर मैच हो रहा है, आप देख लीजिए ऑप्शन नंबर ए में यही ऑप्शन बैठा हुआ है, तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए। ओके, तो बहुत ज़्यादा इंटीग्रेशन में बहुत ज़्यादा संयम की ज़रूरत हुआ करती है। डन। चलिए तो अगला देखिए, अगला क्वेश्चन आ गया। अगला क्वेश्चन हमारे पास क्वेश्चन नंबर 111, जिसमें कहा गया in a triangle A B C the length of the two larger side B C and A C are 10 and 9 respectively. If, uh, the angles are in A P then the length of third side can be. तो सबसे पहले देखिए ट्रायंगल बना लीजिए रैंडम सा। देखिए इसकी साइड 10 है, एक बड़ी वाली साइड 9 है, सबसे बड़ी 10 ले लो, फिर 9 ले लो, फिर छोटी साइड है सी ले लो, एंगल ए बी सी ले लिया। अब क्या कह रहा है कि भाई ये तीनों एंगल ए पी में है तो B equal to A plus C by two. आप इसको A minus D A plus D के कंसेप्ट से भी कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ पे A plus C by two कर दिया है। तो two B equal to A plus C है नंबर वन। अब देखिए एंगल सम प्रॉपर्टी लगाएंगे तो ए प्लस सी की जगह टू बी रखूंगा, three B equal to one eighty, तो ट्रम्प कार्ड मिल गया। बी कितने डिग्री है, सिक्सटी डिग्री। अब कॉस बी के लिए रिलेशनशिप लगा दो क्योंकि एक साइड अननोन है। कॉस बी यानी cos sixty equal to one by two A square plus C square minus B square upon two A C. तो ए स्क्वायर हंड्रेड का स्क्वायर, सी स्क्वायर अननोन है, minus B square eighty one, two का जगह टू और ए की जगह टेन और सी की जगह सी। टू से टू कैंसिल करने के बाद इक्वेशन बन गई ten C equal to hundred plus C square minus eighty one, मतलब ten C equal to C square plus nineteen, C square minus ten C plus nineteen equal to zero. Shridharacharya formula लगा करके ten plus root twenty four upon two, यदि ऊपर से टू कॉमन ले लो तो five plus minus root six. उपलब्ध ऑप्शंस में मेरे पास क्या है, only five plus root six, so we have the answer equal to five plus root six. Done. चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सॉरी, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है if A one A two A three are in H P then the expression A one A two A two A three A N minus one up to A N equal to A N minus one A N up to equal to. देखिए सबसे पहले देखिए एच पी की जो प्रॉब्लम होती है वो ए पी से सॉल्व होती है। If A one A two A three dot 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 are in H P, so one upon A one, one upon A two, one upon A three dot dot one upon A N are in A P. Okay, so 1 upon a2 minus 1 upon a1 equal to 1 upon a3 minus 1 upon a2 equal to 1 upon an minus 1 upon an minus 1.
ये जो सीरीज़ की सारी से सारी सीरीज होगी ये किसमें होगी, one upon a n minus one, ये सब की सब किसमें हो जाएगी आपके पास ए पी में चलेगी। ओके, क्योंकि हमने क्या करा इसको कॉमन डिफरेंस कर दिया, आ, मतलब ये एक्चुअली ये, ये यहाँ पे मुझे लिखना चाहिए इसको डी है और इसके कॉमन डिफरेंस है। सो, क्योंकि ये सबकी सब एपी में है, so they having the same common difference, तो मैं इसको सिंप्लीफाई करूँगा। So a one minus a two upon a one a two, a two minus a three upon a two a three is equal to similarly a n minus one minus a n upon a n into a n minus one equal to D. ठीक है, अब यहाँ से देखिए जो क्वेश्चन आपको दिया है a one a two a two a three के टर्म्स में दिया है, तो सबसे पहले यहाँ से आप ए वन ए टू की वैल्यू निकाल लीजिए तो कितना आएगा a one minus a two upon D, फिर ए टू ए थ्री कितना आएगा a two minus a three upon D, और फिर a n a minus one कितना आएगा a n minus one minus a n upon D. अब यदि इन सबको आप ऐड कर देते हैं तो देखिए a one minus a two upon D plus a two minus a three upon D plus last time में a n minus one minus a n upon D, ये बीच के सारे टर्म प्लस और माइनस की वजह से कैंसिल हो जाएंगे, केवल बचेगा पहला टर्म ए वन और लास्ट का term a n upon D. अब ए वन को देखिए, अब देखिए यहाँ पे a one minus a n upon D है, बट क्वेश्चन में देखिए डी नहीं आ रहा, मतलब हमको डी को एलिमिनेट करना है। तो प्रॉपर्टी देखिए हमारे पास a one a two a three किस में थी, एच पी में थी, और a one a one upon a one one upon a two one upon a three किस में थी, ये ये हमारे पास थी ए पी में। तो हम लिख सकते हैं ए पी की प्रॉपर्टी से वन अपॉन ए एन यानी कि nth term equal to a, first term कितना one upon a n a one plus n minus one into D, तो one upon a n minus one upon a one equal to n minus one into D. So a one minus a n equal to कितना आ जाएगा n minus one into D multiplied by a one a n. तो इसका करेक्ट आंसर कितना होगा n minus one into D multiplied by a one into a n. तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। डन। अब दोस्तों देखिए इतने बड़े क्वेश्चन में शॉर्ट ट्रिक आपकी किस प्रकार से मदद करती है। देखिए यही क्वेश्चन था पिछला जिसको हम लोगों ने बड़े बहुत बड़े तरीके से किया था, परंतु इसी क्वेश्चन को देखिए कितने शॉर्ट तरीके से कर सकते हैं। कह रहा है कि a one a two a three H P में है, तो इतनी नॉलेज तो हमें होती है कि वन और टू और थ्री क्या होते हैं, ए पी में होते हैं, और ए पी का रेसिप्रोकल कर दो तो one upon one, one upon two, one upon three किस में हो जाएंगे, एच पी में होंगे। अब जो हमसे ये टर्म पूछ रहे हैं हम तीन टर्म के लिए लगाते हैं, तो तीन टर्म के लिए एन इक्वल टू थ्री रख देंगे तो सीरीज़ कितने तक जाएगी, ए थ्री माइनस टू की ने ए टू और ए थ्री, मतलब यहीं तक के टर्म तक का सम निकाल लीजिए। तो ए वन ए टू और ए टू ए थ्री, जो लास्ट टर्म है ए टू ए थ्री लगेगा क्योंकि N equal to three put किया है, तो a one one upon one into one upon two और ए थ्री कितना हो जाएगा one upon two into one upon three. Okay, so कैसे सॉल्व होगा देखिए, ये हो जाएगा वन बाई टू और ये हो जाएगा वन बाई सिक्स, जिसको सॉल्व किया तो आंसर कितना आ गया four upon six, that is equal to two by three. अब आ जाइए ऑप्शन में, ऑप्शन में n a one minus a two, तो एन की जगह क्या पुट करेंगे थ्री, क्योंकि थ्री टर्म्स लेकर के खेल रहे हैं, और ए वन की जगह one minus one upon two, तो सॉल्व करने पर थ्री बाई टू आया, जो कि हमारा ऑप्शन नहीं मैच हो रहा, मतलब ये ऑप्शन नहीं है।
अगले ऑप्शन में n minus one a one minus a n a n a three हो जाएगा तो वो थ्री माइनस वन टू और टू बाई थ्री तो फोर बाई थ्री हो गया, ये भी मैच नहीं हो रहा है तो ये भी ऑप्शन नहीं है। तीसरे ऑप्शन में n into a one a n कर दिया तो वन ही आ गया, ये भी ऑप्शन नहीं है। चौथा ऑप्शन ट्राई किया तो three minus one two into one into one by three that equal to two by three, बिल्कुल सही मैच कर रहा था। देखिए कि कितना बड़ा सवाल था, इसको हमने चुटकियों में सॉल्व कर लिया। तो शॉर्ट ट्रिक जो होती हैं बड़े काम की चीज़ होती हैं, ज़रूर फोकस करिए शॉर्ट ट्रिक की तरफ, आपका घंटों का काम मिनटों में कर देती हैं। ओके डन। ओके दोस्तों, तो चलिए आज की क्लास में इतने ही क्वेश्चन करेंगे और अब इसके बाद कल का लेक्चर कंटिन्यू करेंगे। तब तक आज ये आज की क्लास के लिए होमवर्क क्वेश्चन आप लोग नोट करिए और इसका सही सोल्यूशन कल आप लाने की कोशिश करिएगा। तो आज्ञा दीजिए, आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, शुभ रात्रि।